Hello everyone, welcome to ixamBee. स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम है अश्विनी पुंडीर और मैं आपके लिए आज एक ऐसी वीडियो लेकर आया हूं जो इस टाइम बहुत ट्रेंडिंग में चल रही है। जैसा कि आप सभी जानते हैं EMRS है ना, एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल्स जो हैं उन्होंने काफ़ी सारी पोस्ट के लिए जो है जो एप्लीकेशन जो है उनके स्टार्ट हो चुके हैं, आवेदन शुरू हो चुके हैं, जिसमें कि काफ़ी सारी आपकी टीचिंग पोस्ट भी है और बहुत उसमें आपकी नॉन टीचिंग पोस्ट भी है। तो हम यहाँ पर उसी नॉन टीचिंग पोस्ट में से एक पोस्ट जो है हमारी JSA जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट, उसके बारे में बात करने वाले हैं कि क्या होता है जेएसए, क्या आपको उसमें काम करना होगा और किस तरह से आपको उसमें आपका वर्क शेड्यूल होगा, किस क्या क्या आपको चैलेंजेस उसमें फेस करने को मिल सकते हैं और किस तरह से आप इस एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिए, ज़्यादा बड़ा ये वीडियो नहीं होगा। इस वीडियो को एंड तक देखने के बाद आपके सारे डाउट्स जो हैं वो क्लियर हो जाएंगे। स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले पार्ट से जो वैकेंसी थी, जो फॉर्म्स आए हैं, सबसे, सबसे पहले उसके बारे में बात करते हैं। तो देखिए आप यहाँ पर ना, ये जो जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट की जो पोस्ट है तीन सेवन फिफ्टी नाइन, ठीक है, सात सौ उनसठ जो है वो पोस्ट इसमें आई है और ये अलग अलग से उनको यहाँ पर बांट दिया गया है। यूआर में कितनी है, ईडब्ल्यूएस में कितनी है, ओबीसी में कितनी है और बाकी जो भी आपके यहाँ पर सारी कैटेगरीज हैं, ठीक। तो सात सौ उनसठ पोस्ट पहली बात तो अपने आप में एक बहुत बड़ा जो है रोल प्ले करता है कि भाई इतनी वैकेंसीज जो है इस लेवल पर बहुत कम आती हैं। तो पहली बात तो ये, अगर आप किसी भी किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की आप अगर तैयारी कर रहे हैं तो आपको ये फॉर्म जरूर फिल करना चाहिए। वैकेंसी अगर हम बात चलें तो बाकी जो, जो भी चीजें हैं इसकी, आपके इसमें एलिजिबिलिटी क्या है, पैटर्न क्या है, ये सब कुछ हम देखेंगे। ये सब देखने के बाद हम, हम उसके बाद जो आपका जॉब प्रोफाइल है उस पर आएंगे। ओके, तो ये देखिए, ये इसमें आपकी एलिजिबिलिटी है, तीस साल से ज्यादा आपकी उम्र नहीं होनी चाहिए, क्योंकि इकतीस जुलाई इसकी लास्ट डेट है फॉर्म फिलिंग की, तो इकतीस तक आप जो है वो तीस से ऊपर आपकी इसमें एज नहीं होनी चाहिए। Senior secondary class twelve certificate from recognise, मतलब सिर्फ बारहवीं आपसे इसमें यहाँ पर मांगी गई है, ठीक है, बारहवीं से ज्यादा यहाँ पर कुछ मांगा नहीं है। और उसके बाद आपसे यहाँ पर टाइपिंग की स्पीड मांगी गई है, वो है आपकी पैंतीस वर्ड्स पर मिनट, और हिंदी की टाइपिंग आपसे मांगी है तीस वर्ड्स पर मिनट, ठीक है। जो भी आप करें, और लिखा है जिसमें भी आप अच्छे से टाइप कर सकते हैं वो आप, आपके ऊपर है, चाहे वो इंग्लिश हो चाहे वो हिंदी हो, वो आपके ऊपर है, ठीक। चलिए आगे देखते हैं, यहाँ पर बात करेंगे इसके सिलेबस की। सिलेबस में क्या क्या यहाँ पर आया है। रीजनिंग एबिलिटी है आपके बीस सवाल बीस नंबर, क्वांट्स है बीस सवाल बीस नंबर, जीए है तीस सवाल तीस नंबर, और इंग्लिश है आपकी पंद्रह नंबर की, हिंदी आएगी इसमें आपकी पंद्रह नंबर की। और उसके बाद है आपका basic knowledge of computer operations, जो कि आपके तीस सवाल आएंगे तीस नंबर के। कंप्यूटर यहाँ पर क्यों जरूरी है, इसी पॉइंट पर हम आपके जो जेएसए का जो काम है उसके बारे में एक बार जरा यहाँ पर बात कर लेते हैं ना, इसके आगे फिर देखते हैं बाकी क्या है। बट अभी यहाँ पर तीस सवाल आपसे कंप्यूटर के क्यों मांगे गए हैं, आप देखिए यहाँ पर एक सौ तीस में से तीस सवाल कंप्यूटर के आपको करने हैं। क्यों? क्योंकि आपका जो काम है वो नब्बे परसेंट जो है, अस्सी से नब्बे परसेंट आपका काम जो है वो कंप्यूटर पर होने वाला है। क्योंकि आपके जो वर्क प्रोफाइल क्या रहेगा, सपोज कीजिए आपके आपके स्कूल में, क्योंकि स्कूल की जॉब है, स्कूल में आपके लेटर्स आते हैं, ओके, चाहे वो किसी और स्कूल से आए, चाहे वो आपके हेड ऑफिस से आए, चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट से आए, चाहे वो आपको स्टेट गवर्नमेंट से आए, काफ़ी सारे ऑर्डर्स हैं, उन स्टेट्स उन ऑर्डर्स को निकालना, उनको देखना, उनको प्रिंट करना, इवन उनको टाइप भी करना या फिर उनको लिखना भी, तो ये सारा काम जो है, यही काम आपका किसमें आता है, ये यही यही आपकी पूरी वर्क प्रोफाइल के अंडर आएगा। जरूरी नहीं है कि साढ़े सात बजे आपका स्कूल अगर चल रहा है और दो बजे तक आपकी आपकी जो जॉब वो चलेगी, ऐसा नहीं है। डिपेंड करता है स्कूल टू स्कूल कि आप वो कैसे वो वहां पर वो काम मैनेज कर रहे हैं। ओके, तो आपके जो वर्किंग आवर्स है वो एक्सीड भी हो सकते हैं। कहीं कहीं पर अगर देखा जाए तो केवीएस में या एनवीएस में वहां पर क्या होता है कि आपको दस बजे आपको स्कूल जाना होता है और चार पांच बजे तक, है ना, ये जो आपका पांच से छह घंटे सात घंटे ये आपका वर्क प्रोफाइल जो रहता है, ये मैं आपको केवीएस और एनवीएस का बता रहा हूँ। तो कहीं ना कहीं सिमिलर जो है वो भी आपका यही काम यहाँ रहने वाला है। आ, आपके बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स आते हैं, टीसीज आती हैं, ट्रांसफर्स होते हैं टीचर्स के, इवन आपको उनकी जो पे सैलरी है, पे सैलरी बनाएगा अकाउंटेंट, बस उसको प्रिंट करना, उसको अच्छे से मैनेज करना, ये सब काम आपको यहाँ पर करने पड़ेंगे। एक्सेल का, वर्ड का, एमएस ऑफिस का, ये तीनों चीजें आपको बहुत अच्छे से आनी चाहिए। अब मैं आपको ये नहीं बोल रहा हूँ कि अभी आप वो सब सीख के जाओ, अभी तो आप सिर्फ एग्जाम की तैयारी कीजिए, जो आपके सिलेबस में है आप उनको करो, सिर्फ टाइपिंग पर ध्यान दो, इतना काम करो। उसके अलावा एक्स्ट्रा चीजें सीखना वो आपको वहां, वो आपको वहां पर सिखाई जाएंगी, आपके यहाँ पर बाकायदा ट्रेनिंग होगी, आपको चीजें सिखाई जाएंगी, कहाँ आपको सिखाया जाएगा, तो आप वो चीजें समझ जाएंगे। अगर आप जब आप वो तो तब की बात है, आपका जब आपका एग्जाम हो जाएगा क्लियर, उसके बाद आपको आपके पास बीच में टाइम बचेगा, तो वो आप अपनी सहूलियत के लिए, ताकि आपको इतना मुश्किल ना पड़े, आपको अपने लिए, अपने सेल्फ इंप्रूवमेंट के लिए आप वो काम सीख सकते हैं। स्टिल वहां जाएंगे, आपको सारी चीजें जो है वो सिखाई जाएंगी। इसलिए कंप्यूटर पर फोकस ज्यादा रहेगा। आजकल सारी चीजें जो है वो कंप्यूटराइज हो गई हैं, तो हो सकता है लेटर्स आपको हिंदी में भी लिखने पड़ जाएं, चाहे वो मैनुअली हो चाहे वो कंप्यूटराइज्ड हो। तो यही सारा काम है पूरा, जो एक जो वहां का सारा काम देखना जो होता है, लिखा पढ़ी जो होती है कॉलेज की, अकाउंटेंट जो भी एक क्लर्क जो काम करता है वही आपका जेएसए है। बेसिकली क्लर्क होते थे पहले, अभी सभी स्कूल्स में जेएसए कर दिए हैं, अब उन, उनका ही नाम बदल के जेएसए जो है वो कर दिया गया है। सैलरी के बारे में बात करें, उन्नीस हजार नौ सौ आपकी यहाँ पर जो बेसिक सैलरी है वो यहाँ पर मेंशन है, क्योंकि लेवल टू की ये जॉब है, उन्नीस नौ सौ आपकी सैलरी है। कुल मिलाकर सारे जो आपको उसमें एक्स्ट्रा चीजें मिलाकर आपको यहाँ पर तीस के आसपास जो है सैलरी वो पड़ जाएगी, ठीक है, चाहे उसमें एचआरए हो चाहे वो डीए हो, सब चीजें मिलाकर आपको तीस हजार के आसपास, बल्कि उससे ऊपर भी हो सकती है, वो डिपेंड करता है वेरी टू वेरी, क्योंकि वो city city to city to city to city आपका जो वो अलग अलग जगह वेरी करता है, ठीक। तो यहीं पर मैंने आपको चीज समझा दी कि कंप्यूटर आपसे मांगा गया है और क्या आपके इसमें यहाँ पर काम होगा। आगे चले तो अब देखिए पढ़ना कैसे है और क्या क्या पढ़ना है, जरा उसके बारे में बात कर लेते हैं। सिलेबस आप सभी लोगों ने देख लिया होगा, नहीं देखा तो मैं आपको फिर से दिखा दूं।
यहाँ पर आपके पास आपके पास रीजनिंग, क्वांट्स, जीए, आपका कंप्यूटर्स है और हिंदी और इंग्लिश है, ठीक। ये आपका पूरा सिलेबस है रीजनिंग एबिलिटी का, पजल्स है, सिटिंग अरेंजमेंट है, डेटा सफिशिएंसी है, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस आएंगे आपके पास, इनइक्वालिटी आएगी, ब्लड रिलेशन है, सीक्वेंस सीरीज है, डायरेक्शन टेस्ट है, असर्शन एंड रीजनिंग है, वेन डायग्राम्स है। क्वांट्स में ratio, time, time and work, profit loss, problem on problem on ages, number system, decimal fraction, time and distance, HCF LCM, percentage, simplification, average, simple, compound interest, mixture, alligation and data interpretation. ये सारा आपका सिलेबस है। आगे बात करें जीए, यहाँ पर देखिए जनरल नॉलेज है और करंट अफेयर्स है, तो कम से कम छह महीने करंट अफेयर्स आपको पढ़ना पड़ेगा। अभी से आप करंट अफेयर्स पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए। अगर आपके पास कोई सोर्स नहीं है करंट अफेयर्स पढ़ने का, तो हमारे पास बीपीडिया है जो कि फ्रीली अवेलेबल है, उसके लिए आपको कोई भी पे नहीं करना होगा। हमारी वेबसाइट पर जाइए, बीपीडिया का लिंक आपको डायरेक्टली वहां से मिल जाएगा, बिल्कुल फ्री है बीपीडिया, इसके लिए आपको कोई भी चार्ज आपको नहीं करना, नहीं देना होगा इस चीज के लिए, ठीक है। चलिए उसके बाद आगे चले, आपकी फिर हिंदी आएगी, है ना। टोटल है, टोटल ये आपका तीस मार्क्स का है, ये पंद्रह और ये भी पंद्रह। हिंदी है, संधि, समास, विलोम शब्द, पर्यायवाची, आपका सामान्य अशुद्धियां, ओके, ये सारी चीजें आपकी यहाँ पर इसमें आएंगी। फिर इंग्लिश है आपका verb, tense, voice, subject verb agreement, articles, comprehension, fill in the blanks, adverb, error, sentence arrangement, unseen passage, vocabulary, basic knowledge of computer operation, fundamentals of computer system, basic of operating system, MS Office, keyboard shortcuts and their uses, ये सारी की सारी जो है आपकी इसमें ये आने वाली है। तो ये आपका सिलेबस था। स्टिल आपके अगर कोई डाउट्स रह गए हों, अभी भी आपके अगर कोई डाउट्स रह गए हों, तो फोर्टीन्थ जुलाई को, ठीक है, चौदह जुलाई को यहां पर आप देखिए, अगर आपके कोई भी डाउट है तो चौदह जुलाई को यहां पर फ्री, बिल्कुल फ्री एक वर्कशॉप हम लेकर आ रहे हैं। आपके जो emrs का एग्जामिनेशन है, चाहे उसमें आपको अकाउंटेंट की कोई क्वेरी हो, चाहे उसमें आपको जेएसए की कोई क्वेरी हो, सभी क्वेरीज का सवाल जवाब आपको वहां पर मिल जाएगा। फ्री वर्कशॉप है, इसके लिए आपको कुछ नहीं करना, फ्री वेबिनार है बिल्कुल ये। तो इसको आप अभी जाकर नीचे एक लिंक होगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वो आपको गूगल फॉर्म फिल करना है, आपको लिंक उसका मिल जाएगा और आप वहां से उसको हमारे इस वर्कशॉप को फ्री ज्वाइन कर सकते हैं। या मैं भी रहूंगा, प्रतीक सर रहेंगे जो अकाउंट्स के एक्सपर्ट हैं, सीए भी हैं, विक्रम सर रहेंगे जो है, जो यहाँ पर आपके जीए के एक्सपर्ट हैं। तो ये अगर स्टिल आपकी कोई क्वेरीज रह गई हैं आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, नहीं तो फिर चौदह तारीख को हमसे जुड़ना मत भूलिए इस बिल्कुल फ्री वर्कशॉप में, ठीक है। ये आ, मैंने यहाँ पर कोर्स को के बारे में ज्यादा नहीं बताया है, ये सिर्फ अभी अभी आपके अभी डाउट्स के बारे में, क्योंकि इसके जो आवेदन है वो इकतीस जुलाई तक आपके चलने वाले हैं, तो उससे पहले पहले फॉर्म को फिल कर दीजिए कोई भी डाउट्स आपके मन में, इसलिए हमने आपके लिए एक फ्री वर्कशॉप जो है वो रखा है। तो चौदह तारीख को आइए, हमारे साथ जुड़िए इस वर्कशॉप में और वहीं पर मिलकर सारी बातें करेंगे, ठीक है। तो फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। स्टिल आपके कोई कमेंट्स हो तो नीचे नीचे जरूर लिख दीजिए, फटाफट से जाइए गूगल फॉर्म को फिल फिल कीजिए और मिलते हैं फिर एक नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you and have a good day.